राजधानी पटना में देर शाम उस समय अफरा तफरी मच गई जब गैंग वोर में अरवल से भाजपा के पूर्व विधायक रहे चितरंजन शर्मा के दो सदोहर भाईयों को गोलियां से चलनी कर दे गया जिले के पत्रकार नगर्थाना क्षितर में चितरंजन शर्मा के दो भाईयों शम्भू शरण और गोतम सिंग की गोली मार हत्या कर दी गई इस घटना से इलाके में हडकंप मचा हुआ है वहीं घटना की सूचन मिलते ही मौके पर पहुँचे पुलिस ने मामले की चानबीन शुरू किये इस दोरान पटना SSP मानवजित सिंग धिल्लो ने कहा कि अग्यात अपराधियों ने दो सगे भाईयों को गोली मारी है जिसमें एक भाई गौतम सिंग की मौके पर ही मौत हो गई है जबकि दूसरा भाई शम्भू सिंग ने एलाज के दोरान दम तोड़ दिया यह तकरीबन 6,5,6 और 6,35 के बीच की घटना है दो सहोदर भाई जो की मूल रूप से नीमा गाउं धनर्वा थानाक शेतर के रहने वाले हैं शम्भू सिंग और गौतम सिंग यह दोनों मोटसाइकल से आ रहे थे और इनका पीछा दो और अपराधि जो की मोटसाइकल पर कर रहे थे यहां पर उन्होंने जो घटनास तले उनको इंडरसेप्ट किया है और उनके उपर गोलियां चलाई है तकरीबन 4 पोखा हम लोगों को मिला है उसमें दोनों के उपर लगबग 2-3-3 फायर किया गया है और दो ही अपरादी है और कोई अपरादी अभी तक नहीं ह और जो हम लोगों ने इसकी प्रेश्ट भूमी पता की है यह जो नीमा गाओं है बहां पर दो गुट चलते हैं और इसमें जो एक गैंग रैवेलरी टाइप का है इन दोनों गुटों के बीच में पहले भी बहुत हत्याइं हो चुकी है और उसी में ही प्रतम दृष्टिया अलग रहा है कि आपसी विवाद में इनकी हत्या करवाई गई है बाकी जैसे फरीजन आगे का हम लोगों को स्टेट्मेंट देंगे हैं काफ्री की दर्ज करके हम आगे की कारवाइब कर देंगे च्टन 6 और 635 अपर आधी पता चल रहा है अगम खुआ से रहा है कि पत्रकार नगाट थाना च्टन में इंटर किया है इसमें हम लोग की सारा सीची टीवी जितने भी आसपास सीची टीवी हैं उनको हम लोग हंगाल रहे हैं बता चलेगा कि कि कहां से पीछा किया जा रहा जो हम लोगों का अवैद 7mm और 9mm की पिस्टल बोते हैं, उनी का ही उप्योग किया है, और जो कारण जिसमें आपको पहले भी बताया है, कि उस गाउं में दो गुटे हैं, इसके बीच में एक वर्चस्ट की लडाई चलती है, उसी वर्चस्ट की लडाई में प्रत्थम प्रतीत होता है कि घठना हुई है, बाके जैसे प्राण जिसमें दो गुटों के बीच लंबी अर्से से वर्चस्ट को लेकर गेंग वर्चस्ट चल रहा है, जिसमें कई लोगों की हत्या हो चुकी है, इसी क्रम में दोहरे हत्यकांड को जोड़कर देखा जा रहा है, फिलह पंजाब केशरी टीवी के लिए पटना से संजीव की रिपोर्ट